दारूल उलूम देवबंध ने एक तुगलगी फर्मान चारी किया है, स्लाविक सिक्षा के संस्थान ने चार छात्रों को महज इसलिए निकाल दिया क्योंकि उन्होंने दाढ़ी कटवा ली हालाकि इन चात्रों ने मैनेज्मेंट से माफी भी मांगी लेकिन उन पर कोई रहम नहीं किया क्या इसलामिक शिक्षा का सबसे बड़ा इदारा फिर सुर्खियों में है, इस बार के सुर्खिया हैं एक अजीबो घरीब तुगलगी फर्मान की वजह से तो एक इदारा जो इसलामी तालीमात के आम करने के लिए इसलामी तालीमात को फरोग देने के लिए बनाया गया हो अगर वहां पर इसलामी तालीमात नहीं दी जाएगी तो पिर कहां दी जाएगी दूसरी बात यही है कि हर इंस्टिऊशन का, हर तालीमी अदारे का अपने कुछ उसूल होते हैं, कुछ दापते होते हैं और उनको यहां को इखतीयार होता है कि वो अपने जापतों के अदिबार से अपने स्टूडन्ट्स को और अपने इदारे में पढ़ने वाले लोगों की तालीम और तर्बियत के इंतिजाम करें इसलिए अगर कोई इदारा अपनी कानून के मताबिक अपने असूल के मताबिक अपने स्टूडेंट्स की तर्बियत के तालुक से कोई अगदामात करता है तो किसी को भी उस पर इतरास करने का हख नहीं होना चाहिए इतरा ही नहीं दारूल उलूम के मैनेजमेंट ने कहा है कि अगर किसी ने दाड़ी काटी तो उसे इदारे से निकाल दिया जाएगा साथ ही ऐसे चात्रों को एडमिशन भी नहीं मिलेगा जो दाड़ी कटवाते हैं मैरेजमेंट की तरफ से एक नोटिस चस्पा किया गया है नोटिस में लिखा है दारूल उलूम के प्रश्ट सिंख्या 19 पर साफ है कि बिना किसी विशेश कारण दाड़ी को मुणवाना या तराश करना अर्भी मदर्सों में कौरान और हदीस पढ़ने वाले चात्रों के लिए कते शोभा नहीं देता इस तरह का कृत्य आलिम को दागदार बना देता है दारूल उलूम देवबंद इस मामले में हमेशा गंभी रहा है ऐसे में अगर किसी चात्रों का ऐसा करते पाया गया तो उसको दाखिला नहीं मिलेगा और अगर वो पहले से पढ़ रहा है तो उसका दाखिला निरस्थ होगा इसलिए चार चात्रों का एड्मिशन इस बिना पर निरस्थ कर दिया गया है आरूपी चात्रों ने माफी नामा पेश किया लेकिन उनके स्कृत्यों को देखते वे उन्हें माफ नहीं किया गया पेगंबर हजरत मुहम्म्मस अलाहु आलेही वसल्म ने जिस तरह जिन्दगी गुजारी है ऐसे जिन्दगी गुजारना सुन्त है इसी तरह धारी रखना भी सुन्त है उलमा के नजदी मुट्थी भर से जादा बड़ी हुई धारी को कटवाया जा सकता है याद रखें तमाम मुसल्मानों को जैसे पेगंबर मुहम्मस अलाहु आलेही वसल्म ने जिन्दगी बसर की है गुजारी है वैसे ही जिन्दगी गुजारनी चाहिए जुँ छात्रों को निकाला गया है उन्होंने 15 दिन पहले दाड़ी कटवाने के लिए माफी मांग ली थी लेकिन मैनेजमेंट ने उनकी माफी कबूल नहीं की अब दारूल उलोम को जवाब देना होगा कि राइट टू एजुकेशन कानून होते भे भी उन्होंने ये फैसला क्यों किया